नमस्कार, Medical Mike में आपका स्वागत है। गर्मियों के मौसम जोरों पर है और इस मौसम में शरीर को ठंडा रखने के लिए दही का खूब सेवन किया जाता है। इसमें कोई शक नहीं है कि दही खाने से न केवल शरीर को ठंडा रखने बल्कि आंतों के कामकाज में सुधार करने और पाचन तंत्र को दुरुस्त बनाने में भी मदद मिलती है। दही कैल्शियम और प्रोटीन के बेजोड़ स्रोत है और यही वजह है कि इसके नियमित सेवन से हड्डियों और मांसपेशियों स्वस्थ और मजबूत बनाने में मदद मिलती है। Ayurveda में दही खाने के विभिन्न लाभ और तरीके बताए गए हैं। अक्सर देखा गया है कि लोग कभी भी कटोरा भर भर कर दही खाने बैठ जाते हैं। कुछ लोग तो दही में चीनी, नमक या कटे हुए फल डालकर खाते हैं। बहुत से लोग दही के मिश्रण से बने व्यंजनों का भी आनंद लेते हैं। Ayurveda Doctor के अनुसार दही खाने के कुछ नियम हैं और इनका पालन नहीं किया गया तो दही आपके पेट में जाकर जहर की तरह काम कर सकता है। दही के साथ न खाएं फल। बहुत से लोग दही के साथ फलों का सेवन करते हैं। बता दें कि दही के साथ फलों के सेवन से पेट और आंतों का कामकाज बुरी तरह प्रभावित हो सकता है। लंबे समय तक सेवन से चयापचय संबंधी समस्याएं और एलर्जी हो सकती है। मांस मछली के साथ दही खाना जहर की तरह। Doctor का मानना है कि दही के साथ चिकन, मटन या मछली जैसे मांस का सेवन सेहत के लिए खतरनाक है। अक्सर आपने देखा होगा कि चिकन, मटन या मछली की बहुत से डिश में दही का इस्तेमाल किया जाता है। ध्यान रहे कि यह कॉम्बिनेशन शरीर में विषाक्त पदार्थों का उत्पादन करेगा। इन लोगों के लिए खतरनाक है दही का सेवन। Doctor के मुताबिक दही को कभी भी गर्म नहीं करना चाहिए। गर्म करने पर यह अपने गुणों को खो देता है। इसके अलावा मोटापे, कफ, ब्लीडिंग डिसऑर्डर और सूजन की समस्याओं से पीड़ितों को दही खाने से बचना चाहिए। रोजाना या रात को न खाएं दही। Doctor के अनुसार रात के समय दही का सेवन कभी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा दही का सेवन रोजाना नहीं करना चाहिए। नियमित रूप से आप केवल छाछ का सेवन कर सकते हैं। दही खाने के सही समय क्या है? बहुत से लोग बिना सोचे समझे कटोरा भर भर कर और रात में दही खाने की आदत होता है। Ayurveda इन तीनों बातों को गलत मानता है। अगर आप दही खाना चाहते हैं तो इसे कभी-कभार दोपहर के समय और कम मात्रा में खाना चाहिए। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।